हेलो इभरी वान तो आप सब लोग कैसे है? आइभ आप सब लोग अच्छे होंगे तो आज मैंने बनाया है मौर्णिंग टाइम में आलो के पराठ है तो चलो कैसे बनते है? सिंपुल सा है, मैंने आलो को वॉयल करके रखा था और गालिक को मैंने चॉप करके रखा है फिर कड़ाई में मैं रिफाइन ओयल दे दूँगी संफलार के ओयल फिर उसके अंदर मैं दे दूँगी जीरा और गालिक धेर साला धेर साला गालिक इसका फ्लेबर बहुत अच्छा आता है पिर खंदर में देोंगी लालमीश पाउडर तोर राढ़नी के लिए पिर ऑची से में भून लूँगी देखना गाली की बहुत सुंद हमेह स्मील आएगी फिर उसके अंदर में दे दूंगी थोर इसी पानी, पानी देने के बाद उसके अंदर में दे दूंगी आलू, आलू के इसे हाथ से में तोर के दे रही हूँ, फिर इन सब को मैं अच्छे से मिक्स कर रूंगी, नेश कर लूंगी, मुझे पहले आलू को नेश करना चाहिए थ आप पहले आलो को नियाश कर लेना अच्छे से नहीं तो ऐसे मेरे तरफ से ऐसे दिक्कत हो सकता है इसको मैं अच्छे से नियाश कर लूँगी देखे हो गया है इसको अच्छे से मैं नियाश कर लिया अभी इसके अंदर मैं दे दूँगी कसूरी में थी इसको आप स्किप कर सकते इसको देंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है तो इसको अदर में दे दूँगी कसुरी तो तियार हो चुका है मेरा मसाला फिर चलो बनाते फिर मैं आटे को लूगे अच्छे से में इसको गोल-गोल करके मतलब इसका अंदर आलो के मसाला को इसको अच्छे से मैं दे दूँगी फिर इसको चारो तरफ से हमें बंद कर लूँगी अच्छे से ऐसे फिर इसको आठे से मदस से मैं इसको अच्छे से गोल गोल करके बेल लूँगी निकल ले जाएगा थोड़ा थोड़ा सा आलो चारो तरफ से निकल ले ज ज़्यादा दबाना नहीं है जबाएंगे तो चारह तरफ से आलू निकल जाएंगे तो इसको पकाते हैं ये फिर इसको मैं भूण पकालूウँगी दोनों तरफ से पहले हलके हलके से मैंने फ्राइ करूंगी फिर इस गंदर में दे दूंगी थो रिसी में ओयल दे दूंगी आप चाहे तो हाँ पर घी यूस कर सकते नहीं तो बटर तो घर पर नहीं था तो आज तो मैं से और से फ्राइ कर रही हूं संफलार की ओयल है अच्छे से में दोनों तरफ से गोल्डन गलर जब तक न बहुत ही जदा यामी बने थे आप भी घर पर ज़रूर ट्राइ करना ओके बाई